सो गाइस जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि किन्यू ने कल्टीवेशन करने के लिए लियान से कहा था तो लियान ने यू को समझाया था कि तुम्हारा कोर एलिक्सिर फ़ील्ड का है, इसीलिए तुम किन कबीले की तरह कल्टीवेशन नहीं कर सकते, मगर तुम आउटसाइड आर्ट का कल्टीवेशन कर सकते हो। इसीलिए किन्यू ने अपने आप को ट्रेन करने के लिए एक मास्टर चुना, जिसने यू को एक साल तक ट्रेन किया और वहाँ से चला गया। अब हम देखते हैं कि शुई ब्रिगेड जो एक सेन है, वो कुछ लोगों के घर जला देती है और उन्हें बुरी तरह मारती है। ये सब आयरन फ्रंट सिटी में किंडे देख रहे थे। तभी उनके पास किन्यू के मास्टर आते हैं, जो किंडे से कहते हैं कि मैं किन्यू के बारे में आपको रिपोर्ट देने आया हूँ। ये सुनकर किंडे काफ़ी खुश होते हैं और मास्टर से पूछते हैं कि तुम मुझे बताओ कि एक्सटर्नल आर्ट में किन्यू ने तुमसे कोई वादा किया? तो मास्टर बताते हैं कि थर्ड प्रिंस काफ़ी हार्डवर्क करते हैं, उनकी सोच एडल्ट से भी ज़्यादा है। जिस तरह से किन्यू ने मिस्टी विला के हॉट स्प्रिंग और टॉनिक डाइट में भी अपने कल्टीवेशन को पूरा किया, उसे देखकर मुझे लगता है कि वो एक्सटर्नल आर्ट के पीक पर पहुंच जाएगा। तो किंडे पूछते हैं कि उसे हाई लेवल तक पहुंचने में कितने साल लगेंगे? तो मास्टर बताता है कि एक्सटर्नल आर्ट्स को अर्ली स्टेज से आगे बढ़ाना बहुत कठिन है, इसीलिए मुझे लगता है कि उन्हें अभी तीस साल लगेंगे। ये सुनकर किंडे चैन की सांस लेते हैं और मास्टर को वहाँ से जाने के लिए कहते हैं। दूसरी तरफ़ किन्यू मास्टर के कहने पर रोज मार्शल आर्ट की हार्ड प्रैक्टिस करता है ताकि वो अपनी बॉडी को स्ट्रॉन्ग बना सके। उसके बाद वो सेबल से कहता है कि तुम किस तरह के बर्ड हो, तुम्हारे सर पर गोल्डन फेदर क्यों है? और हंसने लगता है और उसे बताता है कि जिस तरह से मास्टर ने मुझे सिखाया, मैं उसी तरह से प्रैक्टिस कर रहा हूँ, जिस वजह से मेरी बॉडी तो स्ट्रॉन्ग हुई, लेकिन मेरी प्रोग्रेस स्लो हो गई, इसीलिए मुझे कोई नया तरीका ढूंढना होगा। और वो सेबल के साथ अपने रूम में चला जाता है और बुक में से सभी मार्शल आर्ट मास्टर के नाम देखता है ताकि यू उन मास्टर से सलाह ले सके, मगर यू को कुछ समझ नहीं आता कि उसे पहले किस मास्टर के पास जाना चाहिए। तभी उसे एन को ड्रैगन ट्रिक की बुक दिखाई देती है, जिसे देखकर वो सोचता है कि मैं एक साल से ज़्यादा से प्रैक्टिस कर रहा हूँ, अब मेरी बॉडी भी स्ट्रॉन्ग हो गई है। मुझे ऐसा लगता है कि मेरे एलिक्सिर फ़ील्ड की प्रॉब्लम अपने आप गायब हो गई होगी। और वो उस ट्री का कल्टीवेशन करने लगता है, जिसकी वजह से उसका एलिक्सिर फ़ील्ड स्पिरिचुअल एनर्जी को एब्जॉर्ब करने लगता है। यह देखकर वो अपने कल्टीवेशन को बंद नहीं करता, लेकिन थोड़ी देर बाद उसका कोर पावर एब्जॉर्ब करना बंद कर देता है और छोटा सा ब्लास्ट होता है, जिसे देखकर किन्यू को लगता है कि वो हर बार की तरह फेल हो गया। तभी वो देखता है कि उसका एलिक्सिर फ़ील्ड इटर्नल एनर्जी को होल्ड नहीं कर सकता, मगर उसकी बोन और मसल्स बिखरी हुई एनर्जी को एब्जॉर्ब कर रही थी। यह देखकर वो काफ़ी खुश होता है और अगले दिन फिर से यू अपनी कल्टीवेशन करने लगता है और सोचता है कि द एट मैन जो की डू शांग, जिंग, शिव, शेंग, सी, जिंग, काई और तीन क्यूई है, जिसे तियानमेन और डी की तीन सीरीज में डिवाइड किया गया है। लेकिन मेरे पास इंटरनल फोर्स नहीं है, इसीलिए मैं एक्सटर्नल फोर्स पर डिपेंड रहूंगा। कुछ देर बाद किन्यू को समझ आता है कि ये सब करना उसके लिए कठिन है, इसीलिए वो खुद की गाइड आर्ट ट्रिक बनाने का सोचता है और फिर से कल्टीवेशन करने लगता है। इस तरह से कल्टीवेशन करते हुए किन्यू को तीन साल बीत जाते हैं और अब उसकी बॉडी पहले से और स्ट्रॉन्ग हो गई थी। वहीं किन्यू पुल में नहा रहा था, तभी एल्डर नियान उसे बाहर बुलाते हैं। वहीं किन्यू को विंड स्पीड फील होती है और वो हवा के साथ उड़ने के लिए ऊपर उछलता है और सोचता है कि वाटर और विंड की स्पीड एक जैसी है, इसीलिए दोनों भी एक्सटर्नल एनर्जी को एब्जॉर्ब कर रहे हैं और वो हवा में उड़ने लगता है। यह देखकर लियान किन यू से पूछते हैं कि तुमने कैसे किया, तो वो कहता है कि मेरे पास अभी टाइम नहीं है और वहाँ से जंगल में चला जाता है, जहाँ उसे फिर से ट्री वुल्फ दिखाई देते हैं। वुल्फ भी किन्यू को देखकर पहचान गया था कि यह वही लड़का है जिसने कुछ साल पहले मेरी पिटाई की थी, इसलिए ट्री वुल्फ वहाँ से जाने लगता है, मगर किन्यू उसकी पूंछ पकड़कर उसे फिर गुस्सा दिलाता है। इस वजह से वुल्फ यू पर हमला करता है, लेकिन यू काफी स्ट्रॉन्ग था, इसीलिए वो वुल्फ को आसानी से दूर फेंक देता है और सोचता है कि ट्री वुल्फ को हराने के लिए मैंने जो खुद की गाइड आर्ट ट्रिक बनाई है वो काफी नहीं है, लेकिन मैं उस ट्रिक से इसे डैमेज कर सकता हूँ। तभी ट्री वुल्फ किन्यू पर हमला करता है तो यू वुल्फ से बचने के लिए ट्री पर चढ़ जाता है और वुल्फ से कहता है कि क्या तुम्हारे पास इतनी पावर है, तुम सच में बेकार हो। यह सुनकर वुल्फ यू पर हमला करता है, लेकिन हर बार की तरह यू उसके हमले से बच जाता है और उसे अपने ट्रैप में फंसाने के लिए इधर उधर भागता है। वहीं किन्यू को प्रोटेक्ट करने वाले सैनिक यू का पीछा करते थक जाते हैं, लेकिन वो यू को नहीं पकड़ सकते। दूसरी तरफ यू वुल्फ को चकमा देकर उसे बेहोश कर देता है, जैसे कि उसके मास्टर ने किया था। वहीं किन्यू अपनी गाइड ट्रिक का यूज करते हुए घर जाता है और सोचता है कि मैंने भी मस्त ट्रिक बनाई है, मुझे इस ट्रिक का नाम मूनलाइट डांस का बिग डिपर रखना चाहिए। वहीं किंडे के पास जो युआन आता है, वो डे से कहता है कि एल्डर नियान ने आपके लिए एक लेटर भेजा है, जिसमें उन्होंने बताया है कि प्रिंस किन्यू को प्रोटेक्ट करने के लिए जो आपने थ्री कवर्ड एक्सपर्ट्स भेजे थे वो आर्मी में वापस आना चाहते हैं। तो किंडे पूछते हैं कि वो लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो जुयान बताता है कि वो लोग अब थर्ड प्रिंस की स्पीड के साथ नहीं चल सकते, इसीलिए अपनी ड्यूटी नहीं कर पा रहे और वो वापस आना चाहते हैं। यह सुनकर किंडे काफी खुश होते हैं और उस लेटर को खुद पढ़कर देखते हैं और जुआन से कहते हैं कि तुम उन तीनों सैनिकों को वापस बुलाओ और यू को प्रोटेक्ट करने के लिए किसी और सैनिक को भेजने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो बड़ा हो गया है और उसे थोड़े दिन मुश्किलों का सामना करने दो, क्योंकि कुछ ही दिनों में जिंगी की पुण्यतिथि है।
मैं जल्दी उसकी डेथ का बदला लेकर उसकी आत्मा को शांति देना चाहता हूँ। वहीं मिस्टी विला में किन्यू कुछ बीस्ट के साथ लड़ता है और सोचता है कि जैसा कि मेडिकल बुक में बताया है कि ह्यूमन बॉडी में तीन सौ छियानवे वीक पॉइंट है, मुझे उन सभी का ध्यान रखना होगा ताकि मैं युद्ध के समय अपने दुश्मन की मेंटल हेल्थ का फ़ायदा उठा सकूँ। इस तरह से सोचते हुए किन्यू सभी बीस्ट को मार देता है। कुछ देर बाद किन्यू को लगता है कि उसके पास एक वेपन होना चाहिए और यू को क्लोज क्वार्टर वेपन बहुत पसंद है, इसीलिए एक स्मॉल स्वॉर्ड लेने के बारे में सोचता है और एक बुक में you one sting weapon trick के बारे में पढ़ता है, जिसे पढ़कर किन्यू चौंक जाता है क्योंकि उसे पता चलता है कि लेटेंट ड्रैगन कॉन्टिनेंट का एक हज़ार से ज़्यादा साल का इतिहास है, जिसका पहला असेसिन यू था और वो अपनी बुक में यू की सो ट्रिक को ढूँढने लगता है, लेकिन यू को बुक में वो ट्रिक नहीं मिलती। तभी वो बुक पर हाथ फेरता है और उसके अंदर से एक सोल निकलती है, जिसे बस किन कबीले की रॉयल फैमिली एक्टिवेट कर सकती थी। सोल किन्यू से कहती है कि तुम मेरी बात ध्यान से सुनो, मैं तुम्हें कुछ ज़रूरी बात बताने वाला हूँ, लेकिन यू सोल की बात पर ध्यान नहीं देता और सोल के बीच में से निकलकर उसे चेक करता है, क्योंकि उसने इस तरह की स्पीड को पहली बार देखा था। सोल किन्यू को यू वन स्टिंग की कहानी सुनाने लगता है, जिसमें वो सोल बताती है कि यू को बचपन से अपने पूर्वजों ने प्यार नहीं किया और उसके साथ नौकरों जैसा बर्ताव किया, इसीलिए उसकी नफरत सभी के लिए बढ़ती गई और वो इस कॉन्टिनेंट का पहला असेसिन बन गया। ये सुनकर यू सोल से कहता है कि तुम बकवास करना बंद करो। तो सोल यू को बताती है कि युवन की स्टिंग सो ट्रिक बहुत सरल है। इस ट्रिक में बस दो मुँह है, पहला किंसियल और दूसरा स्टिंग है। सोट को किंसियल करते समय किसी को नोटिस मत करने देना और स्टिंग करते समय भी किसी को पता नहीं चलना चाहिए। ये करने के लिए तुम्हारे पास स्पीड होनी चाहिए। इस तरह से ये सबसे सिंपलेस्ट और स्ट्रॉन्गेस्ट ट्रिक है जो एक बार से एक आदमी को मार देगी। तो किन्यू कहता है कि तुमने जैसा कहा, ये ट्रिक बहुत सरल है क्योंकि मास्टर ने भी कहा था कि जीतना कठिन मार्शल आर्ट होता है, उसे सीखना उतना ही आसान होता है। उसके बाद वो सोल केन्यू को सो ट्रिक सिखाने लगती है, जिसे सीखने के बाद केन्यू सभी बीस्ट को स्पीड से मारता है। तभी उसकी ब्लेड एक बीस्ट की आंख में फंसकर टूट जाती है, जिसे देखकर किन्यू सोचता है कि मेरे पास एक बेहतर वेपन होना चाहिए। वहीं रात में किन्यू सेबल के साथ बैठा होता है और सेबल से कहता है कि मैं सात सालों से यहाँ रह रहा हूँ, लेकिन मेरे पिता मुझसे मिलने नहीं आए, मगर मुझे पता है कि वो ज़रूर कोई बड़ा प्लान कर रहे हैं। इस वजह से वो इतने बिज़ी हैं और उनकी मदद करने की वजह से मेरे दोनों बड़े भाई के पास टाइम नहीं है, लेकिन मैं भी उनके साथ रहकर उनकी मदद करना चाहता हूँ। मगर लियान ने मुझसे कहा कि मैं बस एक इनेट स्टेज एक्सपर्ट हूँ, इस हिसाब से क्या मैं अपने पिता की मदद कर सकता हूँ या नहीं? तभी उसे कुछ टूटते तारे दिखाई देते हैं, जिन्हें देखकर वो बहुत खुश होता है और सेवल से कहता है कि जो पैदा होते ही पावरफुल बन गया था।
मैं उनसे भी आगे निकल जाऊंगा, जैसे टूटते हुए तारे टूटने के बाद भी चमकते रहते हैं। और सेबल के साथ यांजिंग सिटी जाने का फैसला करता है। अगले दिन सुबह किन्यू सेबल के साथ टाइशान के घर जाता है, जहाँ यू को देखकर टाइशिया उसे गले लगा लेती है। तो टाइशान यू से पूछता है कि तुम इतने दिनों से हमारे पास क्यों नहीं आए? तो किन्यू कहता है कि मैं रोज हार्ड ट्रेनिंग कर रहा था, इसलिए मैं तुम्हारे पास नहीं आ पाया, लेकिन तुम लोग ठीक तो हो, और वैसे भी मैं किसी काम से सिटी जा रहा हूँ, तुम्हारे लिए कुछ लाना हो तो मैं लेकर आ जाऊंगा। तो शान कहता है कि मुझे एक अच्छा सेवर चाहिए और किन्यू को पैसे देता है, लेकिन किन्यू पैसे लेने से मना कर देता है। तभी शिया यू के लिए पानी लाती है और यू से कहती है कि तुम मेरे लिए एक डोल लाना जिसके सर पर रेड फूल हो। तो किन्यू कहता है कि मैं तुम दोनों के सामान जरूर लाऊंगा और वहाँ से चला जाता है। तभी एक मास्क मैन किन्यू पर नजर रखता है, मगर किन्यू को इस बारे में कोई खबर नहीं थी। वहीं किन्यू यांजिंग सिटी पहुंच जाता है। किन्यू को देखकर सैनिक उसके सामने सर झुकाते हैं। तो किन्यू ने कहता है कि तुम्हें इस तरह से झुकने की कोई जरूरत नहीं है। तभी यू के पास चीफ सेनेशल जीमिन आते हैं, जो कि क्यूई कबीले से थे। वो यू को गले लगाकर कहते हैं कि तुम वापस क्यों आए और आने से पहले तुम्हें एक लेटर भेजना चाहिए था। तो किन्यू कहता है कि इसकी कोई जरूरत नहीं है, मगर मेरे पिता कहाँ है? तो मिन बताते हैं कि मिलिट्री अफेयर्स के लिए वो आयरन फ्रंट सिटी गए हैं, लेकिन क्या तुम अपने डेट से मिलने के लिए यहाँ आए हो? तो किन्यू कहता है कि मैं यहाँ वेपन लेने के लिए आया हूँ। तो मिन उसे वेपन स्टोर में ले जाते हैं, जहाँ बहुत सारे वेपन रखे हुए थे। मेन्यू को बताते हैं कि तुम्हें जो यूचांग डेगर वेपन चाहिए वो भी यही है। यह सुनकर किन्यू उस खंजर को देखने लगता है और मिंग से कहता है कि आप मेरे लिए एक डार्क स्टील सेबर तैयार करो और मुझे एक डोल भी चाहिए जिसके सर पर रेड फूल हो। तो मिन कहता है कि मैं तुम्हारे लिए ये जरूर लेकर आऊंगा और हंसते हुए वहां से चला जाता है। वहीं यू अपने खंजर को चलाकर देखता है और सोचता है कि यह खंजर पूरी तरह यू वन स्टिंग खंजर की तरह है। वहीं खेतों में कुछ लोग काम कर रहे होते हैं, तभी उनके पास एक घोड़ा आता है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। और अगर आप इसका नेक्स्ट एपिसोड भी जल्दी देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.